भारत से चीन सीमा पर सडक से पोहँचना किसी जंग से कम नहीं था रक्षामंतरी राजनात सिंग ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये चीन सीमा के लिए बनी घटा बगड लिपू लेक सडक का ओनलाइन उद्घाटन किया लेकिन बता दे कि कई कटनाईयों के बाद मजदूरों ने इस मुकाम को हसिल किया है चीन सीमा पर लिपू लेक के लिए 1999 से सडक का निर्मान किया जा रहा था तवाघाट से लिपू लेक तक कुल 95 किलोमेटर सडक की कटिंग का काम पूरा हो गया तवाघाट से गरबाधार तक 2008 में ही सडक का निर्मान पूरा कर लिया गया था 2014 के बाद सडक निर्मान में काफी तेजी आई तवाघाट से गुंजी तक कटिं चट्टाने होने के कारण सडक निर्मान में काफी मुश्किले सामने आई लखनपुर और नजंग की पहाडियों को काटना बेहद मुश्किल था इन चट्टानों को काटने में पिछले 10 सालों में गरिफ के एक जूनियर इंजीनियर, दो ऑपरेटर और छे स्थानिय मजदूरों को अपनी जान गवानी पड़ी करोडों की मशीने भी इनी चट्टानों में दफन हो गई थी गरिफ के अधिकारियों के अनुसार सडक निर्मान के दोरान 65 लाग की लागत का डोजर, 2.5 करोड रुपे की डीसी, 400 ड्रिलिंग मशीन, 40 लाग रुपे की वैगन ड्रिल मशीन सहित कई मशीने नश्ट हो गई थी चीन सीमा तक बनी घटा बगड लिपू लेक सडक पर करीब 408 करोड की राशी खर्च हो चुकी है सडक कटिंग का काम 2008 से पहले गरिफ की 65 RCC ने किया जून 2008 से 67 RCC गरिफ सडक का का काम कर रही है गरिफ के चीफ इंजीनियर विमल गोस्वामी ने बताया कि सडक की कटिंग का काम पूरा हो गया है अगले दो तीन वर्षों में सडक को पक्का कर लिया जाएगा बी आरों ने गुंजी तक भारी मशीने पहुँचाई थी इन सभी मशीनों और टनों भार वाले अन्य उपकरणों को हेलिकॉप्टरों से पहुचाए गया था कई भारी मशीनों के पार्ट्स अलग-अलग कर हेलिकॉप्टर से गुंजी पहुचाए गया जिने गरिफ के अभियंताओं ने जोड़ा कैलाश यात्रा पर जाने वाले लोगों के साथ ही इस्थानिय लोग, सेना और अर्ध सैनिक बलो को भी सड़क के बनने की लंबे समय से प्रतीक्षा थी चीन सीमा तक सड़क बनने से प्रसिद्ध कैलाश मानसरोवर यात्रा अब सुगम हो जाएगी इस यात्रा में अब महज एक हफ़ते का समय लगेगा अब तक इसमें 21 दिन का समय लगता था वीडियो डेस्क अमरुजाला डॉट कॉम अमरुजाला ग्रुप का मीडिया स्कूल यानि टैम्स दे रहा है सुनेहरा मौका एक साल के डिजिटल कोर्स में सीखें पत्रुका दिता कोर्स में सफल हुए छात्रों को मिलेगा अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें